हाई फ्रेंड्स कैसे हाँ सब आई होपाँ बहुत अच्छे होंगे आज मैं सेर करने वाली हूं आप से इमली खट्टी मीठी चट्नी जो हमें कंटेनर में स्टोर करके फ्रेज में रख सकते हैं एक से टेर महीने तक के लिए यह बहुत अच्छी बहुत ही टैस्टी चट्नी ह होती है तो मैंने यह इमली खट्टी और इसको पानी में वोईल करने के लिए रख दिया है हम इसको अच्छे से वोईल करेंगे ताकि जो इसका पल्व है वो अलाग हो जाए और जो इसके सीट से वो अलाग हो जाए अगर आपने मेरा चनल अपी तक सब्सक्राइब नहीं कि करें और से करें और मुझे कमेंट वोक्स में जरूर बताएगी आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है हम इसको अच्छे से वाल लेंगे यह वल चुकी है कि मैंने इसको ठंडा कर लिया था अब मैं इसको इमली को हाथ से मसल कर जो इसका पानी है वह अलग कर लूंगी जो इस आप चाहे तो इसे दही बड़ो के साथ भी यूज करें इमली हमारी कुक हो रही है अब हम इसमें एट कर देंगे गुड़ गुड़ आप अपने एकोडिंग एट करें क्योंकि हमें खटी मीठी चटनी चाहिए तो मैं इसमें गुड़ एट कर दूँगी आप गुड़ की अब यह मैंने सुखावा अधरक जिसको सौंट बोलते हैं वह किस पून एट कर दी है अब इसमें बुरा जीरा एट कर दिया है और यह मैंने रेड चिली फिलैक्स एट किया है यह उप्सनल है अब मैंने इसमें सिंपल सफेद वाला नमक के यह और एवन टीस्पून में इस ठीप प्रेट ने थोड़ी ज्यादा तीक है तो चीनी या फिर गुड़ और एट कर सकते हैं कि अब कलर लाने के लिए मैं इसमें और अरंज फोट कलर एट करूंगी बहुत थोड़ा अरंज पूरा एट करना है अगर आप जादे आट करेंगे तो जादे और ज़ए बहुत चटनी हमारी बन चुकी है अब हम इसको ठंडा होने के लिए 2-3 घंटे के लिए रख देंगे ताकि ठंडी होने के बाद थोड़ी गाड़ी भी हो जाए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेयर करें और अपना फीडबेक मुझे कमेंट वोक्स में जरूर कर लें देखे चटनी ठंडी हो गई है यह कि बहुत बढ़े चटनी वानी है कलर भी कितना अच्छा है आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं कैसी लगी मेरी वीडियो आप मुझे कमेंट वोक्स में जरूर बताएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ बाइ का अबाओ गल झाल हैं सेुभ बाईं कि भुमयो वीडियो ए्या झाल पुमयो इसको सबे हैं इसको सकती हैं करते हैं मेरेगे प을 पारेमा प् Sail ऐस समय हैं आप लाल